आप देख सकते रहेंगे ब्रिजिंग किया जा रहा था, यहाँ पर होल बड़ा हो गया है पाइप में। आ, कई बार जो है मिस्टेक से हो जाता है, हम ब्रिजिंग करते हैं और होल बड़ा हो जाता है पाइप में। खासकर जो नए टेक्नीशियन रहते हैं उनको ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं रहता है, नॉलेज नहीं रहता है किस तरह से कितना टेम्परेचर पर कौन से पाइप है किस तरह से हम वेल्डिंग करें, ब्रिजिंग करें, तो उस तरह से बाई मिस्टेक से हो जाता है इस तरह से होल। तो ये वीडियो में इसी के बारे में जानने वाले हैं। अगर एसी में पाइप में होल हो जाता है तो हम कैसे रिफिल करते हैं, अगर आप देखना चाहते हैं, सीखना जानना चाहते हैं तो वीडियो पूरा देखते रहिए, आपके लिए प्रैक्टिकली फुल इन्फॉर्मेशन होने वाला है। बाय द वे इसमें प्रॉब्लम था, लीक हो गया था, गैस लीक था, जिसकी वजह से इसे ब्रिजिंग किया जा रहा था, बिल्डिंग किया जा रहा था और मिस्टेक से जो है इसमें होल हो गया है। तो पूरा वीडियो देखते रहिए, इसमें किस तरह से हम करेंगे। हम हम आपसे रिक्वेस्ट यही करेंगे और भी इस तरह से H V S C central A C के बारे में जानना, देखना, सीखना चाहते हैं तो हमसे जुड़ रहे हैं, हमारे चैनल सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आता है, ऑल नोटिफिकेशन आता है, उसे ऑन जरूर करें। तो यहाँ पर देख सकते रहेंगे साफ़ कर लिया गया है। साफ़ करने के बाद यहाँ पर मिला जो है नीचे देख सकते हैं बबल आ रहा है, ये पाइप लीक है। पाइप लीक है तो बेसिकली जो है हमें ब्रिजिंग करना रहता है, तो ऊपर से हीट करते हैं, हीट करके ऊपर ऊपर हमें जो रॉड रहता है, ब्रिजिंग रॉड रहता है और फिल करते हैं, ये गैप फिल हो जाता है, होल फिल हो जाता है और लीक जो है बंद हो जाता है। बट इसमें मिस्टेक क्या हो गया है, एक ही जगह पर टॉर्च को ज़्यादा रख कर के नीचे साइड में था और होल और एक ही जगह पर लगा रख दिया गया था, मतलब ज़्यादा देर तक रोक लिया गया था, जिसकी वजह से होल हो गया है। तो इसको फिल करने के लिए आप देख सकते हैं हम किस तरह से फिल कर रहे हैं, क्योंकि इसमें हमें सेफ्टी रखना चाहिए, ध्यान रखना चाहिए। इसके अंदर अगर हम ज़्यादा मटेरियल को, रॉड को पिघला देंगे तो होगा क्या, वो पाइप के अंदर चला जाएगा, पाइप के अंदर चला जाएगा तो ब्लॉक हो जाएगा, या पाइप के अंदर जाएगा, फिल्टर वगैरह रहता है, एक्सपेंशन वाला रहता है, वहाँ पर जाएगा, ब्लॉक हो जाएगा, प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, cooling नहीं होगा। तो सावधानी हमें रखना चाहिए। उसके लिए हम क्या कर रहे हैं देख सकते रहेंगे, हम ब्रिजिंग कर रहे हैं, लेकिन रॉड जो है एक एंड पे और लास्ट पे हम कर रहे हैं, देख सकते हैं पिघला रहे हैं। एक ही जगह पर हम बीच में एक सेंटर पिघलाएंगे तो क्या होगा, अंदर चला जाएगा। कभी भी आप ध्यान रखें, इससे बड़ा बड़ा भी लीक जो है बंद किया जा सकता है, अगर थोड़ा सावधानी से अगर हम करेंगे दें देखेंगे तो। तो ये भी हम पूरा आपको लीक टेस्ट करके भी दिखाएंगे। हमने इसे फाइंड कर लिया था और ये अच्छी तरह से इसी वर्क भी कर रहा है, चल रहा है, किस तरह से हम ब्रिजिंग कर रहे हैं, फील कर रहे हैं। ये वीडियो हमारा दिखाने का मकसद यही था, जो लोग बहुत से नए टेक्नीशियन रहते हैं उनको तो ज़्यादातर ब्रिजिंग करने के लिए दिखाया जाता है, बताया जाता है ब्रिजिंग रॉड या फिर टॉर्च किस तरह से यूज करते हैं, क्या क्या चीज़ रहता है। बट ये चीज़ें होल करके या होल में तो शायद बहुत कम ही दिखाया जाता रहेगा किस तरह से करते हैं। बट ऐसी चीज़ें आप जो नए टेक्नीशियन रहते हैं जब काम करेंगे, देखेंगे, तभी सीख जाएंगे, समझ पाएंगे किस तरह से करते हैं, फील करते हैं। ये चीज़ हमने जो है देखिए रॉड का फिल कर लिया था, उसके ऊपर थोड़ा फिनिशिंग करेंगे। फिनिशिंग बोले तो इसके अंदर जो रॉड रहता है ऊपर ऊपर पिघला करके फिल कर लेंगे इसके अंदर, जिससे लीक ना हो। इस तरह से हम पहले ही छोड़ देंगे, पहले जैसा किया था छोड़ देंगे तो टाइम में लीक होने का चांसेस रहेगा गैस का।
तो अब हमने अंदर क्या किया था, रॉड जो लंबा लंबा लगा करके दोनों साइड में चिपका लिया है, गैप कर लिया है। फिर ऊपर से अच्छी तरह से हमने पिघला पिघला दिया है रॉड को, मटेरियल को जो भी है उसे अच्छी तरह से पिघला दिया है, फिल कर दिया है, जिससे लीक ना हो। तो आप देख सकते रहेंगे नीचे साइड में ये ऊपर साइड में लीक है। तो रॉड को मच सभी जगह पर इसको थोड़ा घुमा देंगे। इसके अंदर जो भी माइनर लीक रहता है, कई बार होता क्या है माइनर लीक रह जाता है, हम उसमें ब्रिजिंग करते हैं, बड़ा होल हो गया या फिर बड़ा पाइप हो गया, ब्रिजिंग करते हैं, अगर सही केयर केयरफुल नहीं करेंगे तो उसे माइनर लीक हो जाता है, तो थोड़ा टाइम के बाद गैस निकल जाता है। तो उसे कभी भी आप लीक ना हो, माइनर लीक ना हो, तो उसके लिए क्या करना चाहिए, हमें जो पाइप है कहीं पे वेल्डिंग कर रहे हैं तो वो चारों साइड में घुमा करके अच्छी तरह से जो मटेरियल आता है पिघला करके फैला देना चाहिए, जिससे कहीं से लीक होने का चांसेस ना रहे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरह से हल्का फुल्का जो भी है गैप है इसके अंदर है, क्योंकि कई बार आता है हम ध्यान देते हैं जो मटेरियल पतला हो जाता है, गड्ढा हो जाता है, उस पर ध्यान नहीं देंगे तो वहाँ से लीक होने लगता है, प्रेशर ज़्यादा होता है। तो तो इसे वेल्डिंग कर लिया गया है और यहाँ आप देख सकते हैं लिक्विड स्टॉप भी लगाया जा रहा है और यहाँ पर लीक भी नहीं है, आप देख सकते रहेंगे यहाँ पर लीक वगैरह नहीं है। तो ये वीडियो हमने फिर से बता दें नए टेक्नीशियन लोग के लिए बनाया था, जो लोग देख सके जान सके। अगर आप सेंट्रल एसी के बारे में और भी जानना देखना सीखना चाहते हैं, कंट्रोल्स के बारे में इसका जानना देखना सीखना चाहते हैं, इसका वायरिंग किस तरह से रहता है, क्या रहता है, आप जानना देखना सीखना चाहते हैं तो हमसे जुड़े रहें, हमारे चैनल सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आता है, ऑल नोटिफिकेशन आता है, उसे ऑन जरूर करें। ये वीडियो आप नए टेक्नीशियन नए लोग पास शेयर करें, जिससे और लोग भी जान सके देख सके एसी में क्या क्या प्रॉब्लम रहता है। आप देख सकते हैं ये एच पी स्विच है और एल पी स्विच है, कंट्रोल्स है, इसके अंदर लगा रहता है। ये कैसे वर्क करता है, इसका वायरिंग किस तरह से रहता है, क्या काम है। अगर आप नए टेक्नीशियन हैं तो सब वीडियो यूजफुल होने वाला है, तो आप पूरा वीडियो देखते रहें, तो जुड़े रहें। ये वीडियो का फीडबैक दीजिए, कुछ जानकारी मिला या नहीं मिला। अगर आप ऑनलाइन कोई सा भी टूल्स स्पेयर पार्ट खरीदना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, विजिट करें, बाई करें, उसका फ़ायदा लें। तो आज आपका दिन शुभ हो। Thank you for watching.